Hello guys, MA Bike Guru में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि जो प्लेटिना सौ, सिटी सौ का जो गियर बॉक्स है वो चैम्बर में कैसे फिट करते हैं। तो फ्रेंड्स, पार्ट टू में स्वागत है। तो सबसे पहले हमें गिरारी ले लेनी है और जो क्लच साइड चैम्बर आता है उसमें हम फिटिंग करके दिखाएंगे। तो इस तरीके से दोनों गिरारियों को साथ में अटैच करेंगे और आराम से इसको नीचे की तरफ बैरिंगों में डाल देंगे। बैरिंग दोनों न्यू इंस्टॉल किए हैं और साथ ही ये जब फिट हो जाएंगे तो दोनों साइड ये जाम होने लगेंगे, शाफ्ट यानी कि पूरी तरह नहीं घूमेगी। और इसमें सिर्फ ऊपर की तरफ एक जो इनपुट शाफ्ट है उसमें वो असर डलता है। साथ ही ये सिलेक्टर है उसको हम थोड़ी सी गिरारी ऊंची करेंगे, नीचे वाली थोड़ा सा जो शाफ्ट है उसको बाहर निकालेंगे और ये फिट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये हम क्लच साइड चैम्बर में फिट कर रहे हैं। अगर आप मैग्नेट साइड वाले चैम्बर में फिट करते हैं तो इसका अपोजिट करना। तो फ्रेंड्स, ये दो सिलेक्टर हैं, इसको हमें जो बड़ा वाला सिलेक्टर है वो आउटपुट शाफ्ट में लगेगा इस तरीके से नीचे की तरफ। तो फ्रेंड्स, इसमें जो सिलेक्टर का खांचा होता है उसमें नॉर्मली आपको ऐसे ही पता लग जाएगा, क्योंकि नीचे की तरफ की गिरारी में अटैच होगा तो ये नीचे वाली जो सॉकेट होती है सिलेक्टर का उसमें डलेगा, और ऊपर वाली जो एक छोटा सिलेक्टर आता है छोटी वाली का और ये बड़ी वाली का, तो बड़ा सिलेक्टर आउटपुट शाफ्ट में और छोटा वाला इनपुट शाफ्ट में, क्योंकि नीचे की तरफ की जो आउटपुट शाफ्ट में बड़ी गिरारी होती है इस तरीके से भी आप पहचान सकते हो, बड़ी गिरारी में बड़ा सिलेक्टर, छोटी गिरारी में छोटा सिलेक्टर। और इस तरीके से हम इसको फिट कर देंगे। ये वाले जो नंबर हैं फ्रेंड्स, इस तरीके से फिट नहीं होगा, ये आप देख सकते हो। इस तरीके से फिट करोगे तभी ये खांचा है ये इस वाले जो सिलेक्टर के खांचे में अटैच होगा। तो उल, जो उल्टा सुल्टा आपको प्रॉब्लम हो कि कैसे उल्टा है कैसे सुल्टा है, तो वो इस तरीके से आपको डिफरेंस कर सकते हो कि इसको उल्टा घुमा के फिट करोगे तो जो खांचा होता है वो सिलेक्टर में नहीं अटैच होगा। और दोनों जो शाफ्ट हैं इसकी सिलेक्टर वाली जो ये पाइपें हैं दोनों फिक्स साइज की होती है, आप कौन सी भी किसी में भी यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसकी। तो इस तरीके से आपको नॉर्मली लुब्रिकेंट करके इसमें अटैच कर देना। ध्यान रखना है कि पाइप को लुब्रिकेंट करना है, ना कि होल में आपको ऑयल डालना है जिसमें ये पाइपें सेट हो। अगर पाइप में होल डाल सॉरी होल में अगर लुब्रिकेंट यानी कि ऑयल डाल दिया तो जब हम इसको फिट करेंगे तो ये पुश मतलब कि पंप की जैसे काम करेगी। तो पहले इसको फिट करना है लुब्रिकेंट करके ऑयल में, फिर हमें बाहर से ऑयल इसमें डाल सकते हैं। और इस तरीके से हम पूरी तरह आप देख सकते हो, जैसे ही हमने सिलेक्टर लगाए हैं इसके तभी ये गिरारियाँ फ्री हुई है। अगर सिलेक्टर नहीं लगाएंगे तो दोनों तरफ यानी कि राइट साइड और लेफ्ट साइड जैसे ही हम गिरारी को मूव करेंगे तो ये घूमेंगी नहीं। तो इस तरीके से हम इसको फिट कर लेते हैं और हम गियर डाल के देखेंगे।
तो फ्रेंड्स, लूब करना ज़रूरी है। लूब करने से हमारी जो इंजन फ़र्स्ट किक पर जो जब हम स्टार्ट करेंगे तो रन करेगा तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, गिरारी सूखी नहीं चलेगी, ड्राई। और इस तरीके से हमें पूरी तरह लूब करना है ऑयल का, आप देख सकते हो पूरी गिरारी को लूब कर लेते हैं, क्योंकि जब हम इसको वॉश करते हैं तो पूरी तरह गिरारी ड्राई हो जाती है। और जब हम फ़र्स्ट किक मारेंगे हमारा ऑयल पंप वर्क करेगा, तभी तक बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता है, जिसकी वजह से हमारी गिरारें ड्राई कर चलने लग जाती हैं और इंजन में साउंड आने लग जाती हैं। इस तरीके से हम अच्छी तरह इसको फिट कर लेते हैं। ध्यान देना कि ये क्लच साइड के चैम्बर में हमने फिट करके दिखाया। अगर आप मैग्नेट साइड चैम्बर में फिट करते हैं तो इसका अपोजिट होगा। जो इनपुट शाफ्ट में ऊपर की तरफ सिलेक्टर डला है वो नीचे की तरफ डलेगा, जो output sorry input shaft magnet side chamber में, तो इसका अपोजिट हो जाएगा। जो वॉर्सल अब इनपुट शाफ्ट के ऊपर है छोटी वाली गिरारी में, वो नीचे चली जाएगी वॉर्सल, तो इसका अपोजिट कर देना, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो बेयरिंग को हल्के हाथ से हम फिट करेंगे। ध्यान रखना जो हैमर है वो प्लास्टिक वाला हैमर हो, उसी से हम फिट करेंगे, लोहे के हैमर से यूज नहीं करेंगे। और बेयरिंग को हल्का सा लूब लूब कर लेते हैं, जिससे कि हमारा जो बेयरिंग है अच्छी तरह रन करने लगे। और फिर हम इसमें क्रैंक को फिट करेंगे। क्रैंक को फिट करने से पहले हमें ध्यान देना है कि जो असेंबली में ऑयल जाता है, असेंबली के बेयरिंग को फिट रन करने के लिए वो जाता है या नहीं। ऐसे इसमें ऑयल डालना है और ऐसे पंप फूक मारनी है इसमें से। जो clutch side rotor side hole रहता है उसमें ऐसे फूक मारनी है। स्प्लेंडर का भी आपको ऐसे ही चेक करना है, ऐसे ऑयल निकलेगा तो आपका जो होल है वो एकदम फ्री है। अगर ऑयल नहीं निकलता तो आपको फिर से वायर जो लोहे का तार आता है उससे आपको साफ़ करना होगा। तो ऑयल निकलना ज़रूरी है। अगर ऑयल नहीं निकलता तो कितना भी आप अच्छा ओरिजिनल पार्ट डाल दीजिए इंजन में, आपकी क्रैंक जो है जाम होगी, यानी कि सीज होगी ही होगी, इसमें आवाज़ आएगी असेंबली की, क्योंकि ऑयल से लुब्रिकेंट नहीं होगा। तो गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आपके नोटिफिकेशन मिलती रहे उसके लिए नोटिफिकेशन आइकन को, बेल आइकन को ऑन करें। धन्यवाद।